हे फ्रेंड्स, वेलकम. कैसे हैं आप सब? आशा है आप सभी स्वस्थ होंगे। आज के रीडिंग में हम चेक कर रहे हैं कि आपके पार्टनर्स आपको कैसा इंसान समझते हैं। रीडिंग timeless है, जब भी देखेंगे तभी रेजोनेट करेगी, लेकिन जनरल है तो ज़रूरी नहीं है सभी से पूरी रेजोनेट करे। आपको क्या करना है, आपको एम जेड एच बी इन चारों लेटर्स में से एक लेटर को चूज़ करना है। एक से ज़्यादा लेटर भी आप चूज़ कर सकते हो जो आपको बहुत अट्रैक्ट कर रहा है। आई होप आप लोगों ने लेटर चूज़ कर लिया होगा। Without much further ado let's start. Comment box में ज़रूर मेंशन करना कि आपने कौन सा लेटर चूज़ किया था एंड आपसे कितना रेजोनेट किया। Married, unmarried, single, same gender relationship, सभी रिलीजन, सभी कास्ट, सभी जेंडर्स के लोग इस रीडिंग को ओपनली चेक कर सकते हैं। सो, आते हैं रीडिंग पर। जिन्होंने एम चूज़ किया है, आपके पर्सन का मानना ये है कि आप बहुत ही लविंग, केयरिंग एंड रोमांटिक इंसान हो। आप जितना अनकंडीशनल लव अपने पर्सन को करते हो, इतना अनकंडीशनल लव उन्हें आज तक कहीं से किसी से भी नहीं मिला। आप उनके true lover, true soulmate, true twin flame हो एंड डेफिनेटली आप उनके एक सच्चे, honest, loyal and trustworthy life partner हो। जिन्होंने जेड चूज़ किया है, आपके पर्सन का मानना है कि आप एक हीलिंग पर्सनालिटी हो। आप ईश्वर में विश्वास रखते हो। आप बहुत ही पॉजिटिव और लाइफ में well balanced and well settled person हो। आपकी कंपनी में जो भी आता है वो पॉजिटिव होकर हील होकर जाता है एंड डेफिनेटली आप लोगों की भलाई करते हो। बहुत ही काइंड हार्टेड और नेक दिल इंसान हो। जिन्होंने एच चूज़ किया है, आपके पर्सन का मानना ये है कि आप थोड़े गुस्से वाले इंसान हो। आपको गुस्सा जल्दी आता है, गलत बात को आप बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर पाते और अक्सर आपके आर्ग्यूमेंट्स हो जाते हैं औरों से। आप कोई भी बात जो आपको बुरी लगती है क्लियरली उसका विरोध करते हो। आप अपने लक्ष्य की तरफ, अपने बातों की तरफ स्ट्रेट फॉरवर्ड हो एंड आपको पसंद नहीं आता लोगों का मैनिपुलेशन, लोगों का घुमा फिरा कर बात करना, जिसकी वजह से अक्सर लोगों के साथ आपका झगड़ा हो जाता है। तो आप थोड़े से एंग्री नेचर के हो। साथ ही में आपके पर्सन का ये भी मानना है कि आप स्ट्रेट फॉरवर्ड हो, आपको घुमा फिरा के बात करना पसंद नहीं, ना ही घुमा फिरा के बात सुनना पसंद है। आप क्लियर एंड स्ट्रेट बात करना और क्लियर और स्ट्रेट बात सुनना पसंद करते हो। जिन्होंने बी चूज़ किया है, आपके पर्सन का मानना है कि आप डिवाइन, यूनिवर्स, एंजल्स, स्पिरिचुअलिटी में बहुत बिलीव करते हो, आप एक धार्मिक व्यक्ति हो, आपको खुदा का खौफ है, आपको डिवाइन का खौफ है, आप अपने कर्मों पे फोकस करते हो, क्योंकि आपको पता है कि आपके गलत कर्मों को कोई और देखे ना देखे, लेकिन डिवाइन देख रही है। तो डेफिनेटली डेफिनेटली आप बहुत ही काइंड हार्टेड पर्सन हो, आप अपने कर्मों पर फोकस करते हो, आप जाने अनजाने किसी भी तरह से किसी का दिल नहीं दुखाना चाहते, किसी को हर्ट नहीं करना चाहते, आप बहुत ही नेक दिल और एक धार्मिक विचारों वाले व्यक्ति हो। तो ये थी फ्रेंड्स आप लोगों के लिए रीडिंग। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपने कौन सा कार्ड चूज़ किया था, आपने कौन सा लेटर चूज़ किया था एंड आपसे कितना रेजोनेट किया। Thank you so much for watching. Bye for now. Have a good day and take care.